नमस्कार दोस्तों, मैं रविंदर सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। NVS के एग्ज़ाम को देखते हुए दोस्तों एक नई सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो NVS के सिलेबस के आधारित आपके साथ शेयर कर रहा हूं। दोस्तों वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आप नए व्यूवर हैं, और बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे हर नए वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो इस सीरीज़ का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारतवर्ष में प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज सर्वप्रथम किस क्षेत्र में हुई? ठीक है, तो किस क्षेत्र में सर्वप्रथम इनकी खोज हुई? इसका जो आंसर है दोस्तों वो है मिर्ज़ापुर। ठीक है, तो मिर्ज़ापुर इसका आंसर हो गया। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि मिर्ज़ापुर प्रागैतिहासिक क्षेत्र मिर्ज़ापुर कहाँ पर स्थित है? तो दो इसका जो आंसर रहेगा वो रहेगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो यूपी में ये क्षेत्र स्थित है। कौन सी पर्वत श्रृंखला में है? तो कैमूर पर्वत श्रृंखला पे मिर्ज़ापुर जो है वो स्थित है। कितनी गुफाएं यहाँ से प्राप्त होती हैं मिर्ज़ापुर से, कितनी चित्रित गुफाएं प्राप्त होती हैं? तो दोस्तों सौ के लगभग, सौ से ज़्यादा गुफाएं बल्कि वहाँ से प्राप्त होती हैं। क्वेश्चन आ चुका है ये भी पहले। कहाँ पर चित्र बने हैं इनके? तो दोस्तों छत और दीवार के ऊपर मिर्ज़ापुर में गुफाओं में चित्र बने हुए हैं। कितने साल पुराने चित्र यहाँ पर हमें मिलते हैं? क्वेश्चन यदि आता है मिर्ज़ापुर से तो दोस्तों लगभग पाँच हज़ार ईसा पूर्व के चित्र हैं हमें यहाँ पर मिलते हैं। और एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से हमेशा ही आता है दोस्तों कि सुअर का आखेट, ठीक है, सुअर का आखेट, ये चित्र दोस्तों मिर्ज़ापुर से हमें प्राप्त होता है और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रागैतिहासिक चित्र प्रधानतया किस विषय से संबंधित है? तो दोस्तों ये चित्र संबंधित है आखेट से। ठीक है, तो जो मानव थे उस वक्त शिकार पर सम आधारित रहते थे, मांस मिट्टी खाते तो वो शिकार करते थे, तो वहीं के वैसे ही चित्र दोस्तों वो बनाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बाघ की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो दोस्तों बाघ गुफाओं का चित्र पूछा गया है कि कि वो कहाँ स्थित है। ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन आपने दोस्तों देख ही लिए हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों इसका जो आंसर है वो है मध्य प्रदेश। ठीक है, तो मध्य प्रदेश के अंदर ही गुफाएं स्थित है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बनता है मध्य प्रदेश में कहाँ पर बाघ गुफाएं स्थित हैं? तो ग्वालियर राज्य में ये गुफाएं स्थित हैं और विंध्याचल पर्वत श्रेणी के पास ये गुफाएं स्थित हैं, या फिर ये लगा सकते हैं कि नर्मदा नदी की सहायक नदी बागमती नदी बोलते हैं या उसको बाघिनी नदी भी बोलते हैं। वहाँ पर एक बाघ नामक गांव है, बाघ नामक गांव है जहाँ पर उसी के नाम पर इन गुफाओं का नामकरण हुआ है। और वहाँ पर ये गुफाएँ स्थित हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ से है कि सर्वप्रथम किसने बाघ गुफाओं का विवरण पत्र जो है वो तैयार किया? तो सन 1818 ईस्वी में, ठीक है, 1818 ईस्वी में जो है लेफ्टिनेंट डेंगरफील्ड ने, डेंजरफील्ड ने एक विवरण पत्र तैयार किया जिसको मुंबई में प्रकाशित किया गया था। और मुंबई में दोस्तों साहित्य विनिमय संघ की पत्रिका के द्वितीय अंक में जो है इसको प्रकाशित किया गया था इसका विवरण पत्र। और उससे एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वो है सन 1910 ईस्वी में असित कुमार हलदार ने बाघ गुफा के चित्रों की प्रतिकृतियाँ प्रतिकृति हैं जो वो तैयार की हैं, ठीक है। तो असित कुमार हलदार वाला क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है, आ सकता है। तो वो दूसरा क्वेश्चन बाघ गुफा से इम्पोर्टेंट बन सकता है कि ये किस धर्म से संबंधित गुफाएं हैं। तो दोस्तों ये बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय से संबंधित ये गुफाएं हैं। एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ये गुफाओं की संख्या कितनी है। तो बाघ गुफा की जो संख्या दोस्तों वो नौ है और सभी की सभी जो गुफाएं हैं दोस्तों वो विहार गुफाएं हैं। और जो ग्रामीण लोग हैं दोस्तों इन गुफाओं को पंच पांडु गुफा भी कहते हैं। तो पंच पांडु भी काफ़ी बार आ चुका है कि इन गुफाओं को पंच पांडु गुफा कहा जाता है, तो आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जोगी मारा के चित्र बने हैं। तो जोगी मारा के चित्र कहाँ बने हैं क्वेश्चन है। तो दोस्तों वो चित्र बने छत के ऊपर नहीं बने हैं, लाल पृष्ठभूमि पर बने हैं, थर्ड ऑप्शन है सफ़ेद पृष्ठभूमि पर बने हैं और फोर्थ है पीली पृष्ठभूमि पर। जो आंसर है दोस्तों वो हमारा है सफ़ेद पृष्ठभूमि के ऊपर ये चित्र दोस्तों बने हैं। अब दूसरी बात आती है कि जोगीमारा की गुफाएं कहाँ स्थित है। तो दोस्तों ये गुफाएं मध्य प्रदेश में है, ठीक है, एमपी में है। तो एमपी में किस रियासत में पड़ती हैं, ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ जाता है। तो एमपी मध्य प्रदेश की सरगुजा रियासत के अंतर्गत किन पहाड़ियों पर बनी है क्वेश्चन यदि आता है तो रामगढ़ की पहाड़ियों पर ये गुफाएं जो है वो बनी हुई हैं। एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि 1914 ईस्वी में, 1914 ईस्वी में असित कुमार हलदार ने तथा उनके साथ थे सेमेंद्र नाथ गुप्ता जी, इन दोनों ने मिलकर जो जोगीमारा गुफा है इनके चित्रों की प्रतिलिपि तैयार की। और यहाँ से कितने जोगीमारा गुफा से कितने चित्र पैनल प्राप्त होते हैं, ठीक है, कितने चित्र पैनल हमें प्राप्त होते हैं, सात चित्र पैनल जो हमें प्राप्त होते हैं जो काफ़ी सुरक्षित हैं, जिनमें से एक दो दोस्तों टूटे हुए हैं, बाकी सही हैं, सही अवस्था में हैं। और ये था हमारा जोगीमारा गुफा से संबंधित। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कभी जोगीमारा का, तो इसके चित्रों के विषय में हम जरूर बताएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, भीमबेटका गुहाएँ अवस्थित हैं, गुफाएँ जो अवस्थित हैं वो कहाँ हैं? भीमबेटका भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट गुफाएँ वहाँ पे हैं। तो ये गुफाएँ कहाँ हैं? ऑप्शन आपने देख ली है दोस्तों, तो ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश में ये गुफाएँ स्थित हैं। और यहाँ से आता है कि भीमबेटका की गुफाओं की खोज का श्रेय किसको जाता है? तो वो जाता है प्रोफेसर वाणकर को, ठीक है। वाणकर जी उज्जैन विश्वविद्यालय के प्रोफेसर थे। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि यहाँ पर कितनी गुफाएँ अवस्थित हैं। काफ़ी बहुत ज़्यादा संख्या में गुफाएँ यहाँ से मिली हैं, तो 600 गुफा, लगभग 600 गुफा यहाँ से हमें प्राप्त होती हैं। दूसरा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कई बार आता है कि इन 600 गुफाओं में से कि भीमबेटका गुफा में कितनी गुफाओं में चित्र सुरक्षित मिलते हैं? तो दो सौ पिचहत्तर गुफाओं के अंदर जो चित्र हैं हमें भीमबेटका में सुरक्षित प्राप्त होते हैं। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, एक शिकार नृत्य, ठीक है ना, शिकार नृत्य है, बहुत सारे आदमी हैं जो शिकार कर रहे हैं, एक जो जानवर यहाँ खड़ा है चारों तरफ से शिकार करते हुए आदमी जो है वो दिखाए गए हैं। तो ये भी हमें भीमबेटका से ही प्राप्त होता है चित्र, काफ़ी इंपॉर्टेंट चित्र है वो भी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि गुप्त काल की सर्वप्रमुख विशेषता है। तो गुप्त काल की सर्वप्रमुख विशेषता क्या है दोस्तों? इसके अंदर चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिनमें से दो ऑप्शन बच्चों को पजल करते हैं, वो हैं मूर्तिकला और मंदिरों का निर्माण। तो दोस्तों दोनों ही वहाँ प्रमुख कार्य हुए हैं, मूर्तिकला भी हुई है, मंदिरों का निर्माण भी हुआ। लेकिन अगर सर्वप्रमुख विशेषता की बात करें तो दोस्तों मंदिरों का जो निर्माण किया गया है वो गुप्त काल की प्रमुख विशेषता है। और जो गुप्त काल का जो समय रहा है वो दो सौ पिचहत्तर ईस्वी से लेकर और 500 ईस्वी तक जो है गुप्त काल माना जाता है। इसी के दौरान दोस्तों इन्होंने विकसित कौन सी शैली की थी मंदिरों की? दोस्तों नागर जो शैली है, नागर शैली जो मंदिरों की बनी है वो गुप्त काल से ही विकसित होने लगी थी। और वहाँ के जो मंदिर दोस्तों ये बनाते थे वो ऊंची चौकी पर बनाते थे, चारों तरफ उनके चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ होती थी, ठीक है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि उदयगिरी की गुफाएं किस धर्म को दर्शाती हैं? उदयगिरी की गुफाएं दोस्तों किस धर्म को दर्शाती हैं? चार धर्मों के नाम आपके सामने हैं, जिनमें से दोस्तों जो हिंदू धर्म है उससे संबंधित ये गुफाएं हैं, उदयगिरी की गुफाएं। और कहाँ पर स्थित हैं? तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश में स्थित हैं। और मध्य प्रदेश के किस ज़िले में है? तो विदिशा ज़िले में ये गुफाएं सुरक्षित हैं। तो इसी के साथ मैं आपसे इस वीडियो को समाप्त करने की आज्ञा चाहूँगा। धन्यवाद।